जय जिनेन्द्र बंधुओं, sarthi seva samooh में आप सभी का स्वागत है। nehanagar निवासियों को 2020 में आचार्य गुरुवर श्री 108 vidhyasagar जी मुनिराज के परम प्रभावक शिष्य मुनि श्री 108 kunthusagar जी मुनिराज व eilak श्री 105 sidhant sagar जी मुनिराज का चातुर्मास प्राप्त हुआ है। धर्म लाभ हेतु मुनि श्री 108 kunthusagar जी मुनिराज द्वारा ली जा रही कक्षा महाकाव्य मूक माटी, जिसके रचयिता आचार्य गुरुवर श्री 108 vidhyasagar जी मुनिराज हैं, हम आप तक पहुंचा रहे हैं, जिसे रोज आप sarthi seva samooh के फेसबुक पेज व यूट्यूब चैनल पर प्रातः 9 बजे देख सकते हैं।
नमः सिद्धेभ्यः। ॐ नमः सिद्धेभ्यः। जय श्री ओम नमः सिद्धेभ्यः। नमो अरिहन्ताणं। नमो सिद्धाणं। नमो आयरियाणं। नमो वज्रायाणं। नमो लोये सौसाहुणं। बोले पंच परमेष्टि भगवान की, देवाय देव श्री पार्श्वनाथ भगवान की, गुरु नाम गुरु आचार्य श्री ज्ञान सागर जी महामुनिराज की, आचार्य गुरुदेव भगवान श्री vidhyasagar जी महाराज की। प्रथम खंड मूकमाटी का समाप्त हो गया था। अब द्वितीय खंड प्रारंभ होना है, जिसका नाम है शब्द सो बोध नहीं, बोध सो शोध नहीं। शब्द आप जानते ही हैं, बोध का अर्थ होता है ज्ञान और शोध का अर्थ होता है प्रयोग, आचरण। अर्थात शब्द ज्ञान नहीं है और ज्ञान सो चारित्र नहीं है। इस चीज को समझें। शास्त्र में शब्द लिखे हुए हैं, ज्ञान नहीं है।
इन शब्दों के माध्यम से हम ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन शब्द को ही ज्ञान नहीं कहा जा सकता। वैसे ज्ञान के माध्यम से हम चारित्र को प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन ज्ञान को ही चारित्र नहीं कहा जा सकता। शब्द जड़ रूप में है, सुनने में आते हैं, देखने में आते हैं, लेकिन शब्दों का उद्घाटन कब होता है? जब चिंतन की चक्की में डाला जाता है, तब शब्दों का अर्थ उद्घाटित होता है। इसलिए शब्द मात्र को ज्ञान नहीं कहना और ज्ञान मात्र को प्रयोग या चारित्र नहीं कहना। अभी सब ज्ञान हुआ है, अब चारित्र की ओर बढ़ने की बात है। लो अवशिल्पी कुमकुम सम मृदु माटी में मात्रानुकूल मिलाता है छना निर्मल जल। नूतन प्राण फूंक रहा है माटी के जीवन में, करुणामय कण कण में। अलगाव से लगाव की ओर एकीकरण का आविर्भाव और फूल रही है माटी। जल तत्व का स्वभाव था वह बहाव इस समय अनुभव कर रहा है ठहराव। कह रहे हैं आचार्य भगवंत कि अब छने जल को शिल्पी छनी माटी में मिला रहा है। माटी भी छन चुकी, कंकड़ अलग हो गए, अब पानी भी छन चुका। छनने के बाद अब उस दोनों का मिश्रण हो रहा है। जल को नया जीवन मिल रहा है। और उस समय क्या होगा, शीतकाल का समय है। जब ये घड़े बढ़ने का निर्माण का कार्य चल रहा है तब शीतकाल का समय रहता है। वहाँ पर बर्फ़ भी गिरती है और शीतलहर भी चलती है। उस समय शिल्पी की बात कही जा रही है कि रात में वह सूखी सूती पतली चादर मात्र ओढ़ करके ही पूरा का पूरा समय निकाल लेता है, कंबल का उपयोग नहीं करता। वह कहता भी है आगे कि कम बल वाले ही कंबल उपयोग करते हैं, जिनके पास बल क्या होता है, कम। और जो चाम के दास होते हैं अर्थात शरीर के आश्रित हैं, शरीर पर ममता रखते हैं, वह कंबल का उपयोग करते हैं। हम तो राम के दास हैं, अर्थात आत्मा की उपासना करने वाले हैं, इसलिए हम बिना कंबल के रह रहे हैं। पुरुष और प्रकृति की बात कही जाएगी, कायरता की और कायरता के विलीन होने की चर्चा भी यहाँ पर कही जाएगी। तो कह रहे हैं कुमकुम के समान मुलायम माटी में शिल्पी ने छना हुआ स्वच्छ जल मिलाया। जल के मिलाते ही कण कण में नई चेतना आ गई, नया परिवर्तन हुआ। कण कण में बिखरी माटी एक रूप हो गई, प्रसन्नता से फूलने लगी। इधर जल के जीवन में भी नया अनुभव हुआ। वह क्या अनुभव हुआ? तो कह रहे हैं बहाव रूप जल का स्वभाव था, सो इस समय ठहराव का अनुभव हो रहा है। दो बातें यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं, अलगाव से लगाव की ओर, एकीकरण का आविर्भाव। कह रहे हैं guruvani की वर्षा से क्या होता है? अलगाव का एकीकरण हो जाता है। जैसे पानी गिरा तो मिट्टी के जो कण बिखरे थे वो क्या हो गए? एक। वैसे गुरुओं की वाणी सुनकर के समाज में जो अलगाव था, विखंडन था, वह एकता की डोर में बंध जाता है। जैसे कण कण जुड़ जाते हैं, वैसे गुरुओं का सानिध्य पाकर के समाज भी जुड़ जाया करती है। अलगाव समाप्त हो जाता है, नए प्राण फूंक दिए जाते हैं, नया जीवन उन्हें प्राप्त हो जाता है और वह भींग जाती है। जैसे करुणा में जीवन भींग जाता है तो बड़ा महत्व का होता है, वैसे वह मिट्टी जब पानी में भींग जाती है तो बहुत महत्व की हो जाती है। तो बहने के स्वभाव में स्थिरता आ गई। पानी बह रहा था, लेकिन पानी जब मिट्टी में मिला तो उसका बहाव भी ठहराव रूप में हो गया और अलगाव से लगाव हो गया, माने एकीकरण का, एकता का आविर्भाव, उत्पत्ति हो गई और फूल रही है माटी। और जल तत्व का स्वभाव था, क्या था? इस बहाव, बहना, चंचलता थी। हकीकत तो ये है, संसारी प्राणी चंचल है, लेकिन जब गुरु का सानिध्य पाता है, उनकी वाणी को सुनता है, तो उसकी चंचलता समाप्त हो जाती है। एक दूसरे जो अलगाव और बैर विरोध होता है, गुरु की वाणी सुनकर के वो अलगाव और बैर विरोध भी समाप्त हो जाते हैं। क्योंकि साधु समाज में रहते हुए दो कार्य करते हैं। एक तो आत्मा की साधना करते हैं और समाज में कोई विडंबना आ जाए, समस्या आ जाए तो उसका समाधान करते हैं। आत्मा की साधना और समाज का समाधान, दो कार्य वह अच्छी तरह से करते हैं। तो यहाँ पर कह रहे हैं ऐसे सब समाधान हो गया, नई चेतना आ गई, नया परिवर्तन हो गया। यदि प्रवचन सुनकर के, गुरुओं का सानिध्य पाकर के हमारे जीवन में कोई बदलाव नहीं आता, परिवर्तन नहीं आता, तो वह सानिध्य कोई मायना नहीं रखता, वह प्रवचन सुनना कोई मायना नहीं रखता। कुछ तो हमारे जीवन में परिवर्तन होना चाहिए। स्वाध्याय करने का कुछ तो फल होना चाहिए, साधु संगति का कुछ तो फल होना चाहिए, कुछ तो फायदा होना चाहिए। तो कह रहे जैसे मिट्टी में पानी गया, अलगाव दूर हो गया, एकीकरण हो गया और जल का बहाव भी रुक गया। माटी के प्राणों में जा पानी ने वहाँ नव प्राण पाया है, ज्ञानी के पदों में जा अज्ञानी ने जहाँ नव ज्ञान पाया है। अस्थिर को स्थिरता मिली, अचिर को चिरता मिली, नव नूतन परिवर्तन। तन में चेतन का चिरंतन नर्तन है यहाँ, वह कौन सी आँखें हैं, किसकी कहाँ हैं, जिन्हें संभव है इस नर्तन का दर्शन यह। अब कह रहे हैं कि यहाँ पर नव प्राण अर्थात नया जीवन उन्हें प्राप्त हो गया। जैसे अज्ञानी के पास जाते हैं तो अज्ञानी हो जाते हैं और ज्ञानी के पास जाते हैं तो ज्ञानी हो जाते हैं। तो यहाँ पर ज्ञानी भी सानिध्य पाकर ज्ञानी का अज्ञानी ज्ञानी बन रहा है, अस्थिर मन भी स्थिर हो रहा है, अचिर भी चिरता मिली है, अर्थात नश्वर जीवन को एक अविनश्वर जीवन प्राप्त हो रहा है। कह रहे हैं यहाँ अज्ञानी भी ज्ञानी के चरणों में शरण पा करके नया ज्ञान प्राप्त कर लेता है। तथा उसी प्रकार यहाँ पर कह रहे स्थिर स्वभाव वाली माटी की संगति प्राप्त कर बहाव स्वभाव वाला जल भी स्थिर स्वभाव वाला हो गया। ये मिट्टी का प्रभाव है कि पानी को उसने स्थिर बना दिया। वैसे ज्ञानी का प्रभाव है जो हमारी चंचलता को समाप्त कर देता है और क्षणभंगुर जीवन को क्या बना देता है? अस्थिर माने क्षणभंगुर जीवन शाश्वतता से जुड़ा, जल ने नए प्राण पाए। ज्ञानी वह नहीं जो बहुत शास्त्रों को पढ़ ले बंधुओं, ज्ञानी तो वह है जो आत्मस्थ हो जाए, स्थिर हो जाए, अर्थात विषयों के बहाव में ना बहता हो, इंद्रिय विजयी हो, शांत परिणामी हो। सम्यक ज्ञानी योगियों की शरण को प्राप्त करके अनपढ़ लोग भी पढ़े लिखे हो जाते हैं। मैं कहता हूँ गुरु का सानिध्य पाकर बुद्धू भी बुद्धिमान बन जाते हैं। ये गुरुओं के सानिध्य का परिणाम है। तन में चेतन में चिरंतन नर्तन, यह सब कौन सी आँखें हैं, किसी की कहाँ है जिन्हें संभव है इस नर्तन का दर्शन। यह कह रहे हैं ये शरीर जो है यह परिवर्तनशील है।
शरीर के भीतर विराजित जो है, तन में क्या है? चेतन माने आत्मा विराजमान है, जो चिरंतन नर्तन है, अर्थात हमेशा क्रियाशीलता उसके अंदर है। चिरंतन अर्थात अनादिकाल से है। यह नर्तन का दर्शन कौन सी आंखों को संभव है? किसकी और कहाँ है वे आंखें? यह सब रहस्य जानना हमारे लिए है। अर्थात ये नश्वर हमारा शरीर है, इसके अंदर आत्मा विराजमान है, अनादिकाल से है। इसे जानने में आज तक नहीं आया हमें ये रहस्य क्या है, ये तन के अंदर आत्मा क्यों आती है, क्यों जाती है, और क्यों यह तन को छोड़ करके चली जाती, पुनः दूसरे तन में क्यों चली जाती है। आखिरकार ये सब नर्तन कैसे चलता रहता है, ये चेतना की क्रियाशीलता क्या है, इसे कौन व्यवस्थित करता है, कौन कर रहा है, ये रहस्य आज तक समझ में नहीं आया। अब यही जानने के लिए हम आगे पढ़ेंगे। ऐसा कैसा है, हमारे अंदर कौन सी चीज़ है। आपके अंदर चेतना है, लेकिन वो चेतना कैसी है आपको ही मालूम नहीं है। जो चेतना का भान कर लेते हैं, आत्मा के वैभव को देख लेते हैं, वह बाहर के वैभव को अपने आप भूल जाते हैं। यहाँ पर ज्ञान की बात कही जा रही, संगति की बात कही जा रही, कितना प्रभाव पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं, पाँच वर्ष की आयु से ही श्री जिनसेन आचार्य महाराज वीरसेन महाराज के पास गए थे। तभी से वो अध्ययन कर रहे थे और बताते हैं आठ वर्ष या ग्यारह वर्ष की आयु में वे मुनि बन गए थे। जिनसेन महाराज इस प्रकार की साधना करने वाले थे। साधु की संगति में आठ वर्ष में मुनि बन गए, ग्यारह वर्ष में मुनि बन गए। किनका प्रभाव है? सानिध्य का प्रभाव है। इसलिए ज्ञानी का सानिध्य, गुरुओं का सानिध्य हमेशा प्राप्त करते रहना चाहिए। आपने देखा होगा, पानी है, दूध है, देखा जाए तो पानी का कोई रंग नहीं होता, लेकिन जैसा उसमें रंग मिल जाता है उस कलर का हो जाता है, उस रंग का हो जाता है। दूसरी बात यह है, यदि वह पानी sagar में जाता है तो खारा हो जाता है, नदी में जाता है तो मीठा हो जाता है। ये किसका प्रभाव है? संगति का प्रभाव है। यदि दूध में नींबू निचोड़ दिया जाए तो फट जाता है, और जामन डाल दिया जाए तो जम जाता है। ये किसका प्रभाव? संगति का। जीवन में दो चीजें बहुत आवश्यक हैं, कुछ हो या ना हो। दो चीजें जो जीवन को बनाती हैं नेक, उनका नाम है सत्संगति और विवेक।
सत्संगति और विवेक, जिससे हमारा जीवन बनता है नेक। यदि हमारे पास सत्संगति है या फिर विवेक हो तो हम अपने जीवन को बहुत ही सुंदर बना सकते हैं। धन्य है वो गुरुदेव जिनका हमें सानिध्य मिलता है और उन्होंने हम लोगों का विवेक भी जगा दिया है, विवेक को जागृत कर दिया है। ज्ञान का अर्थ मात्र ये नहीं है कि तुम शब्द पढ़ लो। अभी कहा गया शब्द सो बोध नहीं, बल्कि वास्तव में वह भाव भाषण होने लगे, वह महत्वपूर्ण है। आचार्य से कहते सम्यक ज्ञान किसे कहेंगे? जो हमें पांच पापों से बचा ले उसी का नाम सम्यक ज्ञान है, और जो पांच पापों से न बचा पाए वह तो शब्द ज्ञान है। तत्व ज्ञान, शब्द ज्ञान, सम्यक ज्ञान। आपके पास ज्ञान तो है पर शब्द ज्ञान है कि तत्व ज्ञान है कि सम्यक ज्ञान है, इसको जानना बहुत आवश्यक है। तो कह रहे हैं वास्तव में सम्यक ज्ञानी क्या करता है? शास्त्रों का ज्ञाता सम्यक ज्ञानी नहीं है, बल्कि जो आत्मस्थ हो जाए, अर्थात आत्मा के ध्यान में लग जाए, वही सच्चा ज्ञानी माना जाता है। यदि वह संसार के विकल्पों को छोड़ करके आत्मकल्याण प्रवृत्त नहीं होता तो उसका ज्ञान किस काम का। आचार्य अकलंक देव कहते हैं राजवार्तिक ग्रंथ में कि देखो, यदि कोई व्यक्ति दीपक लेकर के भी कुएं में गिर रहा है तो क्या कहा जाए? या तो दीपक बुझा है या फिर सामने वाला अंधा है। इसी प्रकार ज्ञानी होकर के संसार के कुएं में गिर रहा हो, उसे ज्ञान कहेंगे या अज्ञान? उसे ज्ञानी कहेंगे अज्ञानी कहेंगे? आज व्यक्ति उन्हें ज्ञानी बोलते हैं जिनके पास शब्द ज्ञान हो, शास्त्रों का स्वाध्याय हो। भैया वो तो बहुत शास्त्र पढ़े हुए हैं, बहुत ज्ञान है, लेकिन पूछना चाहता हूँ उन्हें अपना भान है कि नहीं है? सच्चा ज्ञान वही है जो अपना भान करा दे। अपना भान नहीं कराए और ज्ञान हो जाए तो, तो शब्द ज्ञान है, उसे हम तत्व ज्ञान नहीं कह सकते। ऐसा शब्द ज्ञान तो प्रत्येक व्यक्ति को हो जाता है। उसे बोलते काला अक्षर बहस बराबर, भैंस भी और बहस, जो वाद विवाद के काम में आए, बहस के काम में आए, हाँ, वह ज्ञान किस काम का? वास्तव में जो वाद विवाद को समाप्त करके अनेकांत स्याद बार पढ़ा दे, जीवन को धन्य बना दे, वही ज्ञान सच्चा ज्ञान माना जाता है। जीवन को धन्य न बना सके वह ज्ञान कोई मायना नहीं रखता। विषयों के बहाव में बह रहा है वह कैसा ज्ञानी? वो तो बह रहा है।
बह रहा है, किसी की सुन ही नहीं रहा है। बहरा कैसे कहते हैं? जो सुनता नहीं, और बह रहा है वो भी सुनता नहीं। पानी को रोको, सुन, रुक जाओ पानी, मैं तो बह रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। ऐसी अज्ञानी बहता चला जाता है। इंद्रिय विजय नहीं है, शांत परिणामी नहीं है, उसे हम ज्ञानी कैसे कह सकते हैं? समझो इस बात के लिए आचार्य यही कहना चाहते हैं, शरीर के भीतर जो हमारी चेतना आत्मा है उसकी क्रियाशीलता के बारे में जानो। हमारी आत्मा क्या कर सकती है? हमारी आत्मा नर से नारायण भी बन सकती है और नर से नारकी भी बन सकती है। ये सारी क्षमताएं हमारी आत्मा में विद्यमान हैं। जैसे देश का प्रत्येक नागरिक प्रधानमंत्री बनने की योग्यता रखता है, वैसे प्रत्येक जीव और आत्मा परमात्मा बनने की क्षमता रखता है। ये हमारे लिए भान होना चाहिए। हम दरिद्री बने हुए हैं, हमें अपना भान नहीं है। आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज लिखते हैं, तुम वीर की संतान हो, तुम अपना भान करो, ज्ञान करो। एक बार की बात है, एक शेरनी का बच्चा था, बहुत छोटा, वह बचपन में ही बिछुड़ गया। और जब वह बिछुड़ गया तो सियारों की टोली में रहने लगा। सियारों की टोली में रहते रहते वह भी सियार जैसा हो गया। था तो हो सियार, पर सियार जैसा हो गया। अब क्या हुआ कि वह शेर सामने से निकला तो सारे सियार भागने लगे, तो उस जो शेर का बच्चा था वह भी भागने लगा। शेर को आश्चर्य हुआ कि शेर शेर को देख करके भाग रहा है, और किसके साथ भाग रहा है? सियारों के साथ भाग रहा है। अरे उसने कहा, रुको रुको रुको, तुम कहाँ भागे जा रहे हो, तुम तो शेर हो। <laughs> हंसने लगा, आज तक तो हम कैसे बने हैं, सियार जैसे। बोले, कौन कह रहा मैं शेर हूं? बोले, इधर आओ, हम बताते तुम्हें तुम कैसे शेर हो। बोले, पहले बताओ हमें खाओगे तो नहीं? बोले, नहीं खाएंगे, वादा करते हैं। शेर का बच्चा आ गया, अब तो बड़ा हो चुका था, शेर ही हो चुका था। इधर आओ, ये कुआं है ना, इसमें झांको। उसने झांक करके देखा, अरे मेरे चेहरे की आकृति कैसी है? बिल्कुल इन जैसी है। मैं भी शेर हूं। बोले हाँ दहाड़ लगाओ। उसने दहाड़ा। अरे अभी तक तो मैं क्या कर रहा था, उआ उआ कर रहा था, लड़ैया बना हुआ था, सियार बना हुआ था। अरे आप अच्छे मिल गए जिन्होंने हमें भान करा दिया, तुम सियार नहीं, तुम तो शेर हो। बस ऐसे ही अपने जीवन गुरु महाराज हैं, कहते उठ जाओ, तुम कायर नहीं, तुम वीर की संतान हो। कहाँ पड़े हुए हो चूहों जैसे, सियारों जैसे जिंदगी जी रहे हो? तुम तो शेर हो, तुम तो वीर की संतान हो। तुम आओ और अपनी चेतना का परिचय करो, उसे, उसका दर्शन करो, उसे जानने का प्रयास करो और शुद्ध उपयोग की भावना भाव, ताकि शुद्ध उपयोग के माध्यम से आत्मा का दर्शन हो सके। ये सब बात वहाँ पर चल रही है। इतने में क्या होता है? हाँ, अब चलती शीतकाल की बात है, अवश्य ही इसमें विकृति का हाथ है। पेड़ पौधों के डाल डाल पर, पात पात पर हिमपात है, और इसी की हाँ में हाँ मिलाता प्रकृति के साथ मलिन मन कलिन तन बात करता वात है। कल कोमल कायाली लता लतिकाएं ये शिशिर छुवन से पीली पड़ती सी पूरी जल जात हैं। आचार्य भगवंत अब शीतकाल की ऋतु का वर्णन कर रहे हैं। ठंड की ऋतु है, वह भी अपने प्राकृतिक यानी स्वाभाविक रूप में नहीं है। शीत ऋतु भी अपने स्वाभाविक रूप में नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब हिमपात होता है तो ठंडी भी बहुत पड़ जाती है, पाला पड़ जाता है, हिमपात हो जाता है। तो कह रहे पेड़ पौधे के प्रत्येक डाल पर, पत्तों पर बर्फ गिर रही है, हिमपात हो रहा है, बर्फ गिर रही है, और गिरते बर्फ के साथ साथ जोरदार ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है, उसका साथ निभा रही है। कौन? हवा। वा, वात माने हवा, वह भी चल रही है। ऐसी परिस्थिति में सुंदर कोमल कोमल काया वाली लता लतिकाएं शीतलहर के स्पर्श से पीली पीली पड़ने लगी हैं और जल सी गई हैं। ऐसी ठंडी पड़ रही है। गर्मी से ही जलते हैं, ऐसी बात नहीं है, सर्दी से भी जल जाते हैं। वरना बर्फ की सिकाई क्यों करते हैं आप लोग? जब कहीं आपके दांत आदि में दर्द हो, कहीं सूजन हो, तो किससे करते हैं आप लोग? शिवलिंग में आप लोग बर्फ की सिकाई करते हैं, क्योंकि अकेले आग से ही सिकाई नहीं होती, बर्फ से भी सिकाई होती है। ऐसे वो सब जलती चली जा रही हैं। कंपन के परिचय से परिचित सबके गात हैं, पर अनुकंपा से भरा और किसका है? कौन है वह, कहाँ उसकी कृपा कब होती है? वसुधा पर बरी सी अनुकंपा की बरसात है। कह रहे हैं, आपने देखा होगा ठंडी पड़ती है तो गात माने शरीर सबका कांपता रहता है, लेकिन दया अनुकंपा से कौन कांपता है? अर्थात दूसरे के दुख को देखकर किसे कांपी उठती है, किसे कपकपी आती है कि रे आज ऐसा कौन मिलने वाला, देखने वाला है, समझने वाला है? कोई नहीं मिलता इस संसार में। अर्थात ऐसे मौसम में सबके शरीर प्रायः कपकपी का अनुभव कर रहे हैं, किंतु ऐसा कौन पुरुष हुआ है जिसका हृदय अनुकंपा और माने हृदय अनुकंपा प्राणी मात्र के प्रति दया का भाव ले कांप रहा हो। ये भगवान कितने संसार में दुखी हैं, यह देखकर उसका दिल दहल जाए, कांपने लगे। आज कौन ऐसा मिल रहा है? उस परम दयालु परम पुरुष की कृपा बरीसी माने श्रेष्ठता, दया की वर्षा धरा पर कब होगी, कहाँ कहा नहीं जा सकता कब होगी। देखो सबका शरीर कांपता है तीन कारण से। दो कारण तो सबके पास हैं, तीसरा नहीं है। पहला कारण है ठंडी के कारण शरीर कांपना, दूसरा कारण भय के कारण शरीर कांपना, तीसरा है दूसरे के दुख को देख करके शरीर कांपना। यहाँ पर दो दुखों की बात नहीं, दो बात, दो बातें नहीं कही जा रही, तीसरे कंपन की बात कही जा रही है। आज दया से किसका हृदय भींगता है? कौन दूसरे के दुख को देख करके कांपने लगता है? आज कोई भी इस प्रकार का नहीं मिल रहा है कि दूसरे के दुख को देख करके दुखी हो जाए, उसका हृदय पिघल जाए, कोई नहीं। देखो ना, आप लोग रोज मोबाइल में सब चीज़ें देखते हो, देख भी रहे इतनों की मौतें हो गई, फिर भी चाय पीते जा रहे हो, मीठा खाते जा रहे हो, भोजन करते जा रहे हो, देखते भी जा रहे हो टीवी और मोबाइल में। कहाँ संवेदनशीलता है? हाँ, जिससे आपका थोड़ा सा परिचय है सो आपको लगता है कि भैया वो ख़त्म हो गए, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, उनकी ऐसा दुख हो गया, ऐसा, जिससे परिचित नहीं, हजारों लोग मर रहे हैं। कहाँ है संवेदनशीलता? कभी ऐसा हुआ कि आप चाय या दूध पी रहे हो और आपको समाचार सुनाई दे दे इतने लोग खत्म हो गए, आपकी चाय छूट गई हो, आपका भोजन छूट गया हो? बोलो ना। नहीं, वही मस्ती।
वही मौज, वही भोजन पानी। इसलिए कह रहे आज कौन है जो ऐसा अपने जीवन को अनुकंपा से भरने वाला हो? आज कहीं दया और करुणा दिखाई देती ही नहीं। शीत परिचय तो सहन करने में मालूम पड़ता है, पर दूसरों के ऊपर जो परिचय हो रहे हैं उन्हें देख करके कभी हमारा हृदय कंपित तो नहीं होता। कह रहे हैं मन में यदि दया नहीं है तो क्या मतलब क्लेश करने से, क्या मतलब साधना करने से? बोलो ना, क्योंकि बिना दया के कहीं मुक्ति संभव नहीं है। लिखा हुआ है अनगा धर्मामृत में, जिसके पास दया नहीं है वह शरीर को सुखाए ना, वो ये साधना उसकी मोक्ष देने वाली नहीं है। क्योंकि दया ही नहीं है, करुणा ही नहीं है, अहिंसा ही नहीं है, तो क्या है? आचार्य श्री जी कहते हैं जैसा आप लोग चौके में सावधानी रखते हो वैसी क्या कमरे में सावधानी रखते हो? लाइट का दुरुपयोग, पंखा एसी का चलाना, याचना करना, ये सब जैसे चौके में नहीं होती वैसे कमरे में सावधानी हो पाती है कि नहीं? कुछ लोग कहते हैं हम स्वाध्याय कर रहे हैं इसलिए लाइट की आवश्यकता है। प्रश्न उठता है स्वाध्याय क्यों किया जाता है? पांच पापों से बचने के लिए। बोलो ना। और पाप चल रहा है और स्वाध्याय हो रहा है। पांच पापों से बचने के लिए जो किया जाता है वह है। एक सज्जन बोले महाराज हम पंखा में बैठ जाए तो अच्छी सामायिक होती है, इसलिए कोई विकल्प नहीं आता, ना मच्छर का, ना गर्मी का, ना कुछ नहीं, इसलिए हम पंखा चला करके सामायिक करते हैं। आचार्य जी ने कहा सामायिक किसे कहते हैं? पांच पापों का त्याग करके उपसर्ग परिग्रह को सहन करते हुए आत्मा और परमात्मा का ध्यान करने का नाम। पहली कंडीशन ही में नहीं खड़े उतर रहे, पांच पापों का त्याग। पंखा के नीचे बैठने वाले का पाप का त्याग हो सकता है क्या? हिंसा नहीं होगी क्या? होगी। और उपसर्ग और परिचय सहन करो सामायिक में। ग्रस्तों को, अकेले मुनियों को नहीं कहा, ग्रस्तों को भी कहा है। थोड़ा सा श्रावकाचार ग्रंथ पढ़ो तब आपको मालूम पड़ेगा। फिर कहाँ आपकी साधना? फिर दया नहीं है तो मुक्ति संभव ही नहीं है। बाकी और केशतुंज करना, एक बार भोजन करना, ये सब क्लेश के कारण है, इनसे कुछ लाभ नहीं यदि आपके पास दया और करुणा नहीं है तो। क्योंकि दया और करुणा ही मुख्य उद्देश्य है धर्म पालन करने का, अहिंसा महाव्रत सबसे पहले। इसलिए आपको दो प्रतिमा तब मिलती हैं आचार्य श्री के द्वारा जब आप कुएं का पानी उपयोग करने लगते हैं, बिलछानी व्यवस्थित डालने पड़ती है। यदि पांच पापों से व्रती नहीं है तो व्रत किस चीज के? व्रत माने दूर होना, हटना। किससे हटना? पांच पापों से हटना। तभी तो आपका व्रत पलता है, अन्यथा नहीं। व्रत पालने के लिए बहुत सावधानी की आवश्यकता हुआ करती है। कर्म निजरा के साधन, हमें कर्म की निजरा करना है। आचार्य श्री जी कहते हैं जो muni बन गए हैं, ध्यान में बैठ जाते हैं, किसी भी चीज़ का चिंतन करते हैं, वह भी उनका स्वाध्याय है। आलस्य के त्याग का नाम ही तो स्वाध्याय है। किसके त्याग का नाम? उसमें लिखा हुआ है पांच पापों से बचने वाला व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति प्राप्त। ये पढ़ रहे हो आप और आप पांच पापों को त्याग किए हुए हो, ये स्वाध्याय नहीं हो रहा क्या? muni maharaj आंख बंद करके जहां भी बैठ जाएं, जो भी चिंतन करते हैं, उनका स्वाध्याय अपने आप होता रहता है। केकड़ी की बात, राजस्थान केकड़ी की बात है। आचार्य श्री जी वहीं एक छोटा सा कोई गांव था, याद नहीं आ रहा नाम, तो आचार्य श्री वहाँ पहाड़ पर जाते थे, एक किलोमीटर दूर, आहार करके सीधे गर्मियों के समय, और वहाँ पहाड़ पर जाकर के ऊपर बैठ जाते थे। चट्टानों के, पत्थरों के पीछे जाकर के बैठ करके पूरा का पूरा दिन निकाल लेते थे। वहीं पास में एक नदी थी पीछे पहाड़ी के, वहीं रात्रि में विश्राम कर लेते थे। हमने कहा आचार्य श्री जी ऐसा ऐसा सुना है कि ये सच है? बोले हाँ सही है। आहार करते थे, आहार करने के बाद सीधे पहाड़ पर चले जाते थे। हमारे साथ मणिभद्र छुल्लक जी भी थे, मणिभद्र सागर आचार्य श्री बता रहे हैं। और वहाँ जाकर के पीछे बैठ करके अच्छा स्वाध्याय करते थे। हमने कहा शास्त्र ले जाते थे क्या ऊपर? प्रवचन काय, पंचअस्थि काय, समय सार, इन सबका स्वाध्याय करते थे आचार्य श्री जी। हमने कहा आचार्य श्री क्या आप ले जाते थे? बोले नहीं, सब मुखाग्र थे। क्या थे? मुखाग्र थे। और वहां बैठ करके आचार्य श्री कहते जो चिंतन करते थे वही तो स्वाध्याय है, शास्त्र की आवश्यकता नहीं। साधु निरीह वृत्ति से जो भी चिंतन करता है वो सब कर्म निजरा का कारण बन जाता है और परम तब स्वाध्याय हो जाता है। सब पांच पापों का त्याग कर लिया, अब चिंतन में क्या आएगा? कोई वस्तु व्यक्ति आएगा तो राग द्वेष नहीं होगा, क्योंकि पांच पापों का त्याग है। आप चिंतन करेंगे तो वस्तु में अच्छा बुरा ये कल्पना करेंगे। मान लो हमने आपका चिंतन किया, क्या चिंतन करेंगे? हे भगवान इसका कल्याण हो, अपाय बचे धर्म ध्यान हो गया।
तैसा स्वाध्याय अपने आप में महत्वपूर्ण है। शास्त्र के माध्यम से ही स्वाध्याय होता है, ऐसा नहीं लेना। जो योगी ध्यानी होते हैं वो बिना शास्त्र के भी स्वाध्याय कर लेते हैं। और हकीकत तो ये बता दें, कुछ लोग कहते हैं कि उपदेश देने के लिए स्वाध्याय करना पड़ता है। अरे muni maharaj की मौन मुद्रा ही बहुत बड़ा उपदेश दे देती है। हे गुरु वह शाश्वत सुख दर्शक, यह नग्न स्वरूप तुम्हारा जग की नश्वरता का सच्चा दिग्दर्शन कराने वाला है। muni maharaj की मुद्रा ही बता देती है संसार नश्वर है, आत्मकल्याण प्रवृत्त होना चाहिए। सुने आप लोग की नहीं, जैसे इत्र की शीशी खाली भी हो जाए तो भी उसमें सुगंध आती रहती है, वैसे ही मुनिराज मौन भी रहे तो भी चारित्र की सुगंध, ज्ञान की सुगंध मिलती रहती है। एक बात और बता दूं, फूल की इत्र की सुगंध उस दिशा में आती है जिस दिशा की ओर हवा चलती है, लेकिन चारित्रवान की सुगंध तो चारों दिशाओं में ही प्राप्त होती रहती है। तो इस प्रकार की बात कही जा रही है। उस समय कौन है आज वर्तमान में जो दया को समझ रहा है? और आगे चलते हैं तो कह रहे हैं कौन अनुकंपा की बरसात करने वाला है वसुधा पर, इस धरती पर, बड़ी सीमा ने श्रेष्ठ अनुकंपा की कौन बरसात करता है? गीत काल में कब थे दीक्षित भी, शिक्षित कब थे प्रशिक्षित भी, फिर भी अभ्यासी सम नर्तन करते सबके दांत हैं। दिन में सुकुणन हो आई है, प्रभाकर की प्रखरता भी डरती बिखरती सी लगती है, और ऊपर होकर भी नभ में प्रभाकर नत मात है। इस शीतकाल का वर्णन चल रहा है, शीत ऋतु का वर्णन चल रहा है। कह रहे इधर और देखो आप, ठंड के कारण सभी के दांत किटकिटा रहे हैं। जब तीव्र ठंड पड़ती तब क्या होता है? तीव्र ठंडी में दांत क्या होते हैं अपने आप किटकिट। ऐसा लग रहा है, कपकपी का अनुभव तो करते हैं, मानो नाच रहे हैं। अभ्यासी नर्तक के समान, पता नहीं किसने कब इनको नृत्य कलाएं की शिक्षा दी थी, दीक्षा दी थी, प्रशिक्षण किया था इन दांतों को, पता नहीं। दिन भी छोटे हो गए, सुकड़न हो गई मतलब दिन कर मने सुकड़न हो गई मतलब क्या हो गया दिन में छोटे होने, क्योंकि ठंडी के समय दिन कैसे होने लगते हैं, छोटे होने लगते हैं। और कह रहे हैं सूर्य की तेजस्विता भी डरती सी लगी, प्रखरता माने तेजस्विता यहाँ बिखर सी गई है। अब जो सूर्य की तेज गर्मी थी वह भी कम हो गई, उसका ताप शरीर को महसूस नहीं हो रहा है।
लगता है मानो सूर्य ऊपर गगन में रहकर भी ठंड के सामने नतमस्तक हो गया है, अर्थात हार मान चुका है, नतमस्तक हो गया, ऐसा लग रहा है। ये प्रकृति का वर्णन चल रहा है। जहाँ कहीं भी देखा मही में महिमा हिम की महकी, और आज घनी अलीगुण हनी सनी की खनी सी, भय मद अग की जनी दो गुणी हो आई रात है। यहाँ अब रात के दुर्गुण गिना रहे हैं। किसके दुर्गुण? रात। पृथ्वी में सब ओर जहाँ कहीं भी देखो ठंड का ही प्रभाव दिख रहा है। अली माने होता भौरा, भौरे के घने नीले रंग को भी पराजित करने वाली, घनी अली गुण हनी सनी की खनीसी। कह रहे हैं भौरे के घने नीले रंग को ही पराजित करने वाली सनी अर्थात काले रंग का प्रतीक को पैदा करने वाली है। खनी माने खदान, पैदा करने वाली है। और कैसी? भय मद अघ, भय माने भय घमंड, मद माने घमंड और अघ माने पाप, जनी माने जन्म देने वाली। रात्रि क्या हो गई है? दुगनी हो आई है, अर्थात रातें लंबी हो गई। ये सब रात्रि की विशेषताएं हैं। कैसी है रात्रि? भौरे के घने नीले रंग को पराजित करने वाली, शनि अर्थात काले रंग के प्रतीक वाली और काले रंग को पैदा करने वाली, भय और मद और पापों को जन्म देने वाली दुगुनी लंबी हो गई है। ऐसा क्यों कहा? तो हम आपके एक चिंतन के माध्यम से बताते हैं। आप चिंतन करो, आपके शरीर में जब कभी भी रोग हुआ होगा, घाव हुआ होगा, तकलीफ हुई होगी, तो रात में ज़्यादा बढ़ती है। बोलो ना, दिन तो जैसे तैसे निकल जाता, लेकिन रात में तकलीफ, खांसी हो तो रात में, बुखार हो तो, पैर में दर्द हो तो, ये सब कब ज़्यादा बढ़ते हैं? इसी प्रकार से पाप भी रात में ज़्यादा बढ़ते हैं। अंधेरा हो जाता है तो पाप भी, दुख और पाप रात्रि में अधिक हुआ करते हैं। अपराध, चोरी, डकैती, ये सब कब होती है? हैं? ये सब पाप आप लोग जानते हैं अच्छी तरह से, अंधेरे में अधिक हुआ करते हैं। तो कह रहे हैं ये दुर्गुण की खान है। कौन? रात्रि। सही बता दें आपको, दिन इसलिए मिला था कि आप आजीविका के बारे में सोच सकें, और रात इसलिए मिली थी जीव के उद्धार के बारे में सोच सकें।
दिन में आपको फुर्सत नहीं मिलती तो रात में आकर शांति से बैठ कर के चिंतन करो, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया, ये अंधेरा कह रहा है, देखो जीवन में कब अंधेरा आ जाए कोई भरोसा नहीं है। जैसे ये आज की शाम वैसे ही जीवन की शाम कब हो जाए पता नहीं। रात्रि का अंधेरा इसलिए आया था कि आप आत्मा का चिंतन कर सकें, लेकिन आत्मा का चिंतन नहीं हो पा रहा है। पाप में और व्यक्ति लग जाता है। आखिर अखर रहा है यह शिशिर सबको, पर, पर क्या एक विशेष बात है कि शिल्पी की वह सहज रूप से कटती सी रात है। सबको बड़ा मुश्किल लगता है रात्रि में, ठंडी की रात बड़ी मुश्किल से कटती है। गरीब आदमी से पूछे इसके पास कपड़े नहीं होते। किसी कवि ने तो लिखा है, मेरे मन को कब लग हो तुम ऐसे राम, जैसे गरीब की देह को लगता है घाम। क्या घाम मन धूप। कह रहे हैं जैसे सर्दी में गरीब के लिए धूप अच्छी लगती है, वैसे मेरे मन को हे भगवान तुम कब ऐसे लगोगे। वह इंतजार करता रहता रात भर, सुबह कब हो और हम धूप में बैठ जाएं, क्योंकि कपड़े हैं नहीं, घर है नहीं, फुटपाथ पर पड़ा है, तो रात भर जागता हुआ इंतजार करता है, अब धूप आएगी, अब धूप आएगी। ऐसे ही सच्चा भक्त इंतजार करता है कब भगवान के दर्शन होंगे, कब भगवान के दर्शन होंगे। वह कह रहा है कि ऐसा मुझे कब लगेगा जैसे गरीब की देह को जड़कारे को घाम अच्छा लगता है। बुंदेलखंड में जड़कारो बोलत है और धूप को घाम बोलत है। कब लगेगा ऐसा कह रहा है। ऐसे भगवान आप हमें इतने प्यारे कब लगेंगे, हम रात भर आपका इंतजार करते रहें, कब हमें भगवान के दर्शन हो, कब हमें गुरु के दर्शन हो। जैसे उस गरीब को लगता है कब हमें धूप मिल जाए, कब धूप मिल जाए। यदि वह धूप ले रहा हो और सामने कोई आ जाता तो जल्दी साइड हो, हमें धूप आ रही है, धूप मिलने दो। ऐसे भगवान के दर्शन नहीं होते तो उसे भी छटपटाहट होने लगती है। कह रहे इस प्रकार की स्थिति वहाँ पर बनी हुई है। अब लेकिन शिल्पी की सहज रात कट रही है। क्यों? एक पतली सी सूती चादर भर उसके अंग पर है और वह पर्याप्त है, उससे शीत का विकल्प समाप्त है। एक सूती सी चादर ओढ़े हुए है और निश्चिंत सो रहा है। वह कह रहा है मुझे रात काटने के लिए, ठंडी सहन करने के लिए इतना पर्याप्त है। फिर भी लोकोपचारवश कुछ कहती है माटी शिल्पी से।
कहते ना व्यवहार, व्यवहारिकता होती ना, तो लोकोपचारण व्यवहारिकता के नाते शिल्पी से माटी कह रही है, बाहर प्रांगण से ही काया तो काया है, जड़ की छाया माया लगती है जाया सी, सो कम से कम एक कंबल तो काया पर ले लो ना, ताकि और चुप हो जाती है माटी। तुरंत फिर शिल्पी से कुछ सुनती है। कह रहे हैं लोकोपचार बस व्यवहार कुशलता के नाते उपकारी शिल्पी से मिट्टी कहती है कि आप इतनी ठंडी में एक कंबल तो ले लो, आखिरकार शरीर तो शरीर ही होता है, काया तो काया ही होती है, आप समझो इस बात के लिए। यह सर का मौसम है, सभी को कष्टदायी लग रहा है, पर एक समय भी एक विशेष बात यहाँ पर ये लग रही थी कि मात्र एक सूती चादर ओढ़े शिल्पी की रात सहज रूप से कट रही थी, किसी प्रकार से आकुलता नहीं थी उसके मन में और ठंडी का विकल्प भी नहीं था, लेकिन बाहर पड़ी हुई माटी लेटे हुए शिल्पी को देख रही है और व्यवहारिकता के वशीभूत होकर के शिल्पी से कह रही है। क्या कह रही है? वहीं पड़े पड़े कह रही है, शरीर तो शरीर है, पुद्गल से उत्पन्न पुद्गल की पर्याय है, काया तो काया है और जड़ की छाया माया है, लगती है जाया है, जाया माने उत्पन्न हुई है, वैसा पुद्गल से उत्पन्न हुई है। लेकिन एक बात ध्यान रखो, ये धर्म का साधन तो है। किसका साधन है? हाँ, ताकि और, इसी में समझ जाओ आप क्या कहना चाह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि ताकि, इतना कहकर माटी चुप हो जाती। क्या कहना चाहती वह? आपको धर्म का साधन करना है, बहुत से घड़ों का निर्माण करना है, उपकरण भी है, इसलिए कम से कम तन पर एक गरम कंबल तो ले ही लीजिए। इतना कहकर वह चुप हो जाती है। अब शिल्पी भी कुछ कहता है, शिल्पी की बात को सुनती है। शिल्पी क्या जवाब देता है? कम बल वाले ही कंबल वाले होते हैं। कौन से? कम बल वाले ही कंबल वाले होते हैं और काम के दास होते हैं। हम बल वाले हैं, राम के दा, दास होते हैं और राम के पास सोते हैं। कंबल का संबल आवश्यक नहीं हमें, सस्ती सूती चादर का ही आदर करते हम। दूसरी बात यह है कि गरम चरम वाले ही शीत धर्म से भयभीत होते हैं और नीत कर्म से विपरीत होते हैं। मेरी प्रकृति शीतशीला है और ऋतु की प्रकृति भी शीतशीला है, दोनों में साम्य है, तभी तो अबाधित यह चल रही अपनी मीत लीला है।
अब शिल्पी ने कहा कि सुनो, प्रभु की दासता को छोड़ करके जिन्होंने इंद्रियों की दासता को स्वीकार कर ली है, वे शरीर से बलशाली होते हुए बलहीन हैं। भले वो हट्टे कट्टे दारा सिंह बने रहो, कोई बात नहीं, लेकिन कह रहे हैं अभी प्रभु की दासता को स्वीकार नहीं किया, इंद्रियों की दासता में पड़े हुए हैं, उन्हें वो बलहीन हैं। विश्व विजेता सम्राट सिकंदर को यह बात समझ में आ गई कि दुनिया को जीतने निकला था, किंतु मैंने अपने आप को नहीं जीता, मेरा बल किस काम का। वह वापस अपने देश लौट आया, कर्म की बलहारी देश तक नहीं पहुंच पाया और वो शरीर से विलग हो गया। सुन रहे ना, ये बलशाली भी विश्व विजेता भी बलहीन ही मान के चलो, क्योंकि उन्होंने अपने आप को नहीं जीता। कहते हैं दुनिया में मात्र अपने मन को दास बनाना है, दुनिया को नहीं। दुनिया तो आपके बस में अपने आप हो जाएगी, अपने आप हो जाएगी, बनाने की जरूरत नहीं है दुनिया को। आप अपने मन को जीत लीजिएगा। दुनिया को कौन जीतता है? जो अपने मन को जीतता है। और जो अपने मन को नहीं जीत पाता वो दुनिया को जीत भी ली तो हार ही जाता है। इसलिए कह रहे हैं कि वास्तव में कुछ तो कर लो। पर वह कह रहे क्या मतलब निकलता है, क्या मतलब निकलता है? उसकी चेतना व्यक्त कर रही है, कह रही है हम बलहीन थोड़ी हैं। सुन रहे आप लोग की नहीं? और हकीकत तो ये सर्दी गर्मी तो अंदर का बल हो तो काम करती है, उसको जीतना है। बाहर तो शरीर किसी का साथ नहीं देता, लेकिन अंतरंग में यदि आपकी दृढ़ता है तो सब कुछ सहन हो जाता है। मंजिल उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। सिर्फ पंखों से कुछ नहीं होता बंधु, हौसलों में उड़ान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, किसमें उड़ान होती है? हौसलों में उड़ान होती है। वैसे ही आप चाहो कि मंजिल किन्हें मिल जाए, उन्हें नहीं मिलती बंधु, जिनके सब कुछ करता, लेकिन सपनों में जान होना चाहिए तब होती है। सपना मात्र देखने से कुछ नहीं। इसलिए हम कंबल वाले नहीं हैं, हमारे पास मजबूत मन है। और इतना ही नहीं कह रहे, और भी हमारे पास है। क्या है? कहते जिनका मनोबल कमजोर है उन्हें ही कंबल की जरूरत होती है। कम बल यानी जिनका मन का बल कम हो उसे आवश्यकता है। जो मन से दृढ़ है उसे कंबल की आवश्यकता नहीं है।
मैंने बताया था, दाता हो कर भीख मांगना सबके बस की बात नहीं। muni maharaj क्या कहते हैं? दाता होने के बाद भी आहारचर्या को बाहर निकलते हैं। तो दाता होकर भीख मांगना सबके बस की बात नहीं, तन पर एक भी वस्त्र न रखना सबके बस की बात नहीं, परहित में यह देह सुखाना सबके बस की बात नहीं, अंगारों पर लेप लगाना। अंगारों पर लेप लगाना समझते हो? जब गर्म जमीन हो तब उस पर क्या करना? चलना, ततूरी सहन करना। अंगारों पर लेप, फिर से बोल रहा हूँ, दाता हो कर भीख मांगना सबके बस की बात नहीं, तन पर एक भी वस्त्र न रखना सबके बस की बात नहीं, परहित में यह देह सुखाना सबके बस की बात नहीं, अंगारों पर लेप लगाना सबके बस की बात नहीं, और मेरे गुरु के जैसा बनना सबके बस की बात नहीं। मेरे गुरु के जैसा बनना सबके बस की बात नहीं। कमजोर मन वाला कभी दिगंबर मुद्रा को धारण नहीं कर सकता। मन की मजबूती चाहिए, तन की नहीं, मन की मजबूती चाहिए। आप लोग बोलते हैं मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। आप लोगों से वैसे उपवास नहीं होगा, लेकिन यदि घर में लड़ाई झगड़े हो जाएं, गुस्से में उपवास अच्छे से हो जाएगा। फिर बल कहाँ से आ जाता है? बोलो। मानसिकता पर सब चीजें आधारित हुआ करती हैं। एक बार किसी ने acharya जी से पूछा, acharya जी आप लोग उस पर पैसा कैसे सहन कर लेते हो, कैसे सहन कर लेते हैं सब चीजें, और आपको कैसे मन लगा रहता है भूख प्यास आदि में भी? acharya जी ने कहा जैसे तुम्हारा दुकान पर लगा रहता है। आप दुकान पर भूख प्यास सहन किए रहते हो, सीजन का समय हो, टिफिन सामने रखा हो, पर ग्राहक भी सामने रखा हो, खड़ा हो, ग्राहक को निपटा थे कि टिफिन को? जल्दी बोलो ना, ग्राहक। फिर भूख कहाँ चली जाती है आपकी? सर्दी भी हो तो भी, गर्मी हो तो भी ग्राहक भरा रहे हो। फिर देखो आप पसीना पसीना होते हो तो भी दुकान चलती है, कांपते रहते हो फिर भी दुकान चलती रहती है। क्यों? रुचि का विषय। किसका विषय?
आपकी रुचि है और दूसरी धारणा आपकी है, प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, पैसा आ रहा है, पैसा आ रहा है। वैसे ही मुनिराज के लिए भी उसमें रुचि है, क्योंकि उन्हें विश्वास है कर्म की नजरा हो रही है, फायदा हो रहा है, लाभ ही लाभ हो रहा है। इसमें कर्म की नजरा, भूख प्यास अंतराय, ये सर्दी गर्मी, ये सब सहन करने से क्या होता है उनको? कर्म की नजरा होती है। ये उनका विश्वास है, इसलिए वह सब कुछ सहन करते चले जाते हैं। अपनी अपनी दुकान है, समझ रहे ना, अपनी अपनी रुचि का विषय है, अपना अपना लाभ है, अपने अपनी दृष्टि है, सबके माध्यम से सबको अपना अपना प्राप्त होता चला जाता है। ऐसे muni maharaj सब कुछ सहन करते हुए आत्मकल्याण की ओर बढ़ते चले जाते हैं। कहते हैं कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं, मन चाहिए। क्या चाहिए? मन चाहिए। यदि आपका मन है तो आप सब कुछ कर सकते हो। और साधक कभी ये नहीं सोचता अनुकूलता आ जाए, जैसे मौसम है उसमें अनुकूलता बना करके साधना करता रहता है। कारण कभी भी सब चीज़ें एक साथ नहीं मिलती। समय, स्वास्थ्य, समझ, शक्ति, ये सब एक साथ नहीं रहती। एक बार हमने कहा था, समय है तो शक्ति नहीं है, समझ नहीं है, स्वास्थ्य नहीं है। शक्ति है तो समझ नहीं है, समय नहीं है। समझ आ गई तो शक्ति नहीं है, स्वास्थ्य नहीं है, बुढ़ापे में क्या करे। और जब समर्थ सब चीज़ें रहती हैं तब उसे संसार दिखने लगता है, संसार में फूल जाता है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि वास्तव में जिनका मनोबल कमजोर है उन्हें ही कंबल की जरूरत होती है। प्रभु की निकटता ही हमारे लिए सहारा है, वही संबल है। हमें कंबल की जरूरत नहीं है, केवल एक सूती चादर से ही हमारा काम चल जाता है। सुन रहे आप लोग की नहीं? वो कह रहे हैं हम राम के दास हैं, अर्थात हम भगवान और आत्मा के दास हैं। कंबल उन्हें चाहिए जो चाम के दास हैं, अर्थात हैं, काम के दास हैं, जो विषय वासनाओं में लगी हुई हैं। उन्हें अपने विकार को छिपाने के लिए, पाप करने के लिए कंबल आदि की आवश्यकता पड़ती है। जो भगवान की शरण में आ गया उसे किसी प्रकार की आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए इसमें ही हमारा दूसरी बात क्या है, गरम चरम वाले ही शीत धर्म से भयभीत होते हैं। और सुन लो कह रहे, दूसरी बात ये भी है कि जो लोग प्राय करके गरम चरम, चरम समझ रहे हो, गरम माने तामसिक, चरम माने शरीर, वृत्ति वाले। जो तामसिक वृत्ति वाले होते हैं वही शीत धर्म से भयभीत होते हैं। और नीत कर्म से, नीत माने विनीत, अच्छे कार्यों से विपरीत होते हैं। तामसिक वृत्ति वालों को ये सब चीज़ों की जरूरत पड़ती, कंबल अम्बल की। मेरी प्रकृति शीतशीला है, मेरी प्रकृति ठंडक वाली है, और शील माने ब्रह्मचर्य का व्रत पालन करने वाली स्वभाव वाली है, और ऋतु की प्रकृति भी ऐसे ही है। और वर्तमान जो शीत ऋतु चल रही है उसका भी गुण ठंडक ही है। दोनों में साम्य है, दोनों में एकता है, तभी तो अबाधित हुआ है, चल रही अपनी मीत लीला, इसलिए दोनों की मित्रता अच्छी से चल रही है। प्रकृति की और कुंभकार की, दोनों की इसलिए मित्रता चल रही है। एक बात हमेशा ध्यान रखो बंधु, यदि हमारे मन में ये आ जाता है कि हम ये सहन नहीं कर पाएंगे, तो आप बिल्कुल सहन नहीं कर पाएंगे। और मन में आ गया ये हम सहन कर लेंगे, तो आप सहन कर लेंगे। ऐसी वर्तमान विद्यार्थियों के मन में आ जाता, अरे ये काम हम नहीं कर पाएंगे, समझो कुछ नहीं कर पाते, और सोच नहीं हम तो पास होकर के रहेंगे, और बस मेहनत करते हैं, मन को मजबूती दिलाते हैं और पास होकर के दिखाते हैं। हमें हमेशा अपने मन को बलवान रखना चाहिए, मन में कमजोरी नहीं पालना चाहिए, तभी जाकर के हम इस प्रकार से किसी भी कार्य में, क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए बल का अर्थ यहाँ पर शारीरिक बल नहीं है, मानसिक बल है, आत्मिक बल है, संकल्प का बल है, श्रद्धा का बल है। वो जिसके पास होता है वह सब अवसर परिचय को साधारणता से सहन कर लेता है। बोले mahaveer भगवान की, आचार्य गुरुदेव भगवान श्री vidhyasagar जी महाराज की। हे प्रभु, हम सभी को इतनी शक्ति, इतनी बुद्धि देने की कृपा करो ताकि हम शब्द से आगे बढ़ सकें, वास्तविक ज्ञान और चारित्व में ढल सकें। नमोस्तु भगवान।
भावों की।
भावों की।